मैं हूँ आपको एक्जाम पार्टन प्रविंट सिंग राजपुरुजर आज अपने वाले क्या जे ट्रांस्फॉर्म का टॉपिक जो है आपको उसका प्रॉपर्टी जो रहेगा आपका बेज्ड ऑन मल्टिप्लिकेशन बाइ याने क्या आपको अगर F of K की कीका किसी का भी जे ट्रांस्फॉर्म निकालना है तो वहां पे आपका F of K के साथ में K basic concept क्या है कि कोशिनों किस तरीके से solve करना है कैसे लिखना है क्या लिखना है एंड में क्या answer होता है कैसे लिखना होता है यह सब आपको बता होना compulsory है अगर आपको नहीं पता है तो क्या कर सकते हो आप यहां पे कि M3 का जो playlist बना हुआ है मैंने चानल के उपर वहां जाओ देखो concept clear करो अच्छी तरीके से उसके बाद में अगर आप इस वीडियो पर आते हो तो आपको concept और भी अच्छी तरीके से clear हो जाएगा अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हो पर based on multiplication by k तो सबसे पहले इसका एक property देख लेते हैं कि multiplication by k रहेगा तो उसका answer कैसे आएगा तो यहां पर मैंने property दिखा हुआ है z of k into f of k यानि f of k आपका यहां पर function है साथ में क्या हो रहा है k multiply हो रहा है तो उसका z transform आपको यहां पर निकालना है तो कैसे निकलेगा जैसे आपको जब भी k multiply होगा f of k के साथ में तो अपन निकालेंगे minus z d upon dz into f of z क्या लिकेंगे minus z into d upon dz मतलब derivative ठीक है with respect to z के term में into f of z अब यह तो अपनने property पढ़ लिया लेकिन अब actual में question कैसे solve करेंगे यह तो सबसे बड़ा question यह यह न अपना ठीक है तो अपने पर क्या करते हैं clear करते हैं तो question आपको इस तरीके से है f of k equals to k ठीक है यह मैंने क्या ले ले यह अपर f of k को मैंने क्या consider किया k consider किया है condition है k is always greater than equal to 0 तो यहार रखना z transfer में आपका हमेशा condition important है condition आपको check करना है कि कौनसा यहाँ पर greater than है कि lesser है greater तो कौनसा formula लेसर तो कौनसा formula करके ठीक तो यहाँ पर आपन क्या करेंगे let f of k equals to 1 अब आप बोलो कि sir यहाँ पर आपने f of k को आपने k लिया हुआ है और यहाँ पर आप 1 ले रहे हो तो देखो यहाँ f of k equals to 1 लेंगे और k आपका multiply लेंगे तो Z of F of K equals to Z of F of K कितना है 1 तो ये Z of 1 आएगा Now Z of 1 का अपने को यहाँ पे sequence पता है formula पता है Z upon Z minus 1 अब बोलो कि सर ये कहां से आया तो ये अपने कहीं से निकाला नहीं है ये अपने को standard Z transform का जो formula है वो अपने को given है तो Z of 1 कितना होता है Z upon Z minus 1 Now अब ये इसका जो solution है वो आपने को मिलता है क्या 1 minus Z raise to minus 1 hold raise to minus 1 अब ये का से मिलेगा तो इसके लिए मैंने अलग से एक individual video बनाया हुआ है चैनल पे basic funda वाला basic concept वाला तो वहाँ पे आप देखोगे तो आपको आपे concept clear हो जाएगा पूरा अच्छी तरीके से Now Z of K अब K into 1 हो जाएगा देखो Z of K into 1 हो गया मतलब जब भी कि आप K F of K में K multiply करेंगे तो क्या करेंगे ये formula यूज करेंगे minus Z d of dz into F of Z तो यह आगे मेरा minus Z d upon dz F of Z F of Z मतलब क्या मेरा ये जो मुझे Z of F of K मिलता है इसको क्या बोलता है F of Z मतलब यह आएगा 1 minus Z is to minus 1 hold is to minus 1 सहाज में है Now Z transform of K into 1 equals to minus Z आगया है अब derivative of this निकालेंगे तो ये मानलो मेरा क्या हो गया पूरा X raise to minus 1 तो अपने को answer मिलेगा minus 1 minus Z is to minus 1 hold is to minus 2 into जब 1 का करेंगे 0 और Z is to minus 1 उसका क्या जाएगा Z is to minus 2 मैंने simple सा यहाँ पर क्या क्या हुआ है derivative of this निकाला है मैंने और कुछ नहीं किया इस पूरी को मैंने X consider किया तो X is to minus 1 हो गया तो X is to N का formula क्या होता है N into X is to N minus 1 टीक है वही मैंने यहाँ पर formula यूस किया है और कुछ भी नहीं किया Now यह आगा है Z transform of K into 1 equals 2 अब यहाँ पर जब इसको solve करोगे तो आपको मिलेगा answer Z into Z is to minus 2 upon 1 minus Z is to minus 1 whole square ठीक इसको आप जब solve करना तो आपको यहाँ पर यह पका मिलेगा यह मैंने यहाँ पर डारेक्ट लिखा हुआ है क्योंकि थोड़ा सा लेंदी यह था इसके लिए तो क्या मिलेगा अपने को Z into Z is to minus 2 upon 1 minus Z is to minus 1 whole square ठीक इक्वल स्टू अब देखो यहाँ पर 1 है यहाँ पर minus 2 बेस सेम है तो 1 minus 2 कितना हो गया minus 1 तो यह आगे मेरा क्या Z is to minus 1 upon 1 minus 1 upon Z whole is to square समझे माया अब Z is to minus 1 को मैं क्या लिखूंगा 1 upon Z upon अब इसको मैं solve करूंगा तो मुझे अंदर क्या मिलेगा Z minus 1 upon Z whole square equals to अब देखो यह Z square है यह क्या मिलेगा अपने को यहाँ से Z और यहाँ से square का एक Z वो cancel हो के आपने को मिलेगा 1 upon Z minus 1 whole square upon Z अब यह Z मेरा जाएगा उपर तो मिलेगा मुझे Z upon Z minus 1 the whole square समझ मैं आजी तरीके से पक्का यहाँ पर मैंने क्या किया यह 1 upon Z था upon Z minus 1 upon Z the whole square तो मैंने क्या किया Z minus 1 the whole square यह उपर लिखा और यह Z square हुआ तो यह Z square और यह 1 Z मेरा 1 Z cancel हो गया तो यहाँ मेरा 1 Z बज गया यह Z मेरा जाएगा क्या उपर तो मुझे मिलेगा Z upon Z minus 1 the whole square तो मुझे Z Z transform of multiply by K of 1 function का मुझे Z transform किता है Z upon Z minus 1 the whole square सहुज माया तो यह था क्या multiplication by K of F of K तो thank you so much वीडियो देखने के लिए अपर वीडियो अच्छा लगा तो like कर दो comment कर दो subscribe कर दो अगर आप इस channel पर नहे हो तो subscribe करना भूलना मत और बैर आगर प्रिस करना भूलना मत क्योंकि आगे बहुत सारी वीडियो से जो engineering mathematics के आने वार है thank you so much have a nice day